मैं विशेश रुट से मानिय डॉक्टर मनमौन सिंग जी का स्मरण करना चाहूंगा वैचारिक बद्भेद कभी बहास में छिटा कसी वो तो बहुत अलपकालिन होता है जब भी हमारे लोगतंत्र की चर्चा होगी तो कुछ मानिय सदस्यों की जो चर्चा होगी कुछ मैं मानिय डॉक्टर मनमौन सिंग की योगदान की चर्चा चुरूर डॉक्टर मनमौन सिंग जी विल्चेयर में आये वोट किया एक सांसद अपने दाईत्व के लिए केतना सजग है उसका वो उतार सवाल यह नहीं है कि वो इसको ताकत देने के लिए आये थे मैं मानता हूँ वो लोक्तंत्र को ताकत देने आये थे मैं विशेश रुप से मानिय डॉक्टर मनमौन सिंग जी का स्मरण करना चाहूँगा छेएक बार इस सदन में वो अपने मुल्यवान विचारों से और नेता के रुप में भी और प्रतिपक्ष में भी नेता के रुप में उनका बहुत बड़ा योगदान रहा है वैचारिक बद्भेद कभी बहास में छिटा कसी वो तो बहुत अलपकालिन होता है लेकिन इतने लंबे अर्षे तक जिस प्रकार से उन्होंने इस सदन का मारदर्शन किया है देश का मारदर्शन किया है वो हमेशा हमेशा जब भी हमारे लोक कंत्र की चर्चा होगी तो कुछ मानिय सतस्यों की जो चर्चा होगी उसमें मानिय डॉक्टर मनमोन सिंग की योगदान की चर्चा जुरूर और मैं सभी सांसदों से चाहिए सदन में हो या उस सदन में हो जो आज है वो चाहिए बविश में आने वाले है मैं उन से जरूर कहूंगा कि ये जो मानिय सांसद होते हैं किसी भी दल के क्यों न हो लेकिन जिस प्रकार के उन्होंने अपने जीवन को कंड़क किया होता है जिस प्रकार की प्रतिभा के दर्शन उन्होंने अपने कारकाल में कराए होते हैं उसका हमने एक गाइडिंग लाइट के रूप में सिखने के लिए प्रयास करना चाहिए मुझे आद है उस सदन के अंदर लास्ट कुछ दिनों में एक वोटिंग का आउसर था वीशे तो मैं छूट गया मेरा लेकिन पता था कि विजय ट्रेजरी मैंड की होने वाली अंतर भी बहुत था लेकिन डॉक्टर मनमोन सिंग जी वीलचेयर में आए बोट किया एक सांसद अपने दाईत्व के लिए कितना सजग है उसका वो प्रेरक उदार्ण था इतना ही नहीं मैं देख रहा था कभी कमिटी के चुना हुए कमिटी मेंबर्स के वो विलचेयर में भोड़ देने आए सवाल यह नहीं है कि वो किसको ताकत देने के लिए आए थे मैं मानता हूँ वो लोगतंत्रों को ताकत देने आए थे और इसलिए आज विशेश रुप से मैं उनके दिरगायू के लिए हम सब की तर्ब से प्रांथना करता हूं वे निरंतर हमारा मारदर्शन करते रहें हमें प्रेणा देते रहें